असलाम लेकुम टो एविवन डियर स्टुदेंस तोड़ेंग गोईंग तो डिस्कॉसिंग टॉपिक विच इस था हर्मून रिगुलेशन एंड एक्शन सब्जिट एक्षरसाइस पेजियॉलची एंड पॉर्ड टेक्नॉलची डिपीटी तो आज का मारा जो टॉपिक है वह ह हार्मून उसकी रिगुलेशन एंड़ एक्षं के बाद बात करेंगे दोष एक्सराइजस सर्स्लेस तो स्वर्स्ट हमारे पास हार्मून से हो हमारे पास हैं होते हैं वीक्राइज نवारे और हर्मून डैक्लिंट ब्लेड मिन इन हमारे सो फस्ट हमारे पास जो हर्मून्स हैं वो हमारे पास सिक्रीटिट होते हैं फ्राम्दा एंडोक्राइन ग्लैंड से एंडोक्राइन ग्लैंड से तो वो हमारे पास जो एस भी नो के वो हमारे पास डक्लेट्स ग्लैंड्स होते हैं mean and that secrete their hormone directly into the blood mean हमारे इसमें जो हर्मोन्स होते हैं डखलेट्स होते हैं इसमें घेकँ है यह हमारे पास जॉक्ष करता है यहां पर पिक्चर में इसको देख सकते हूं कि हमारे पास थेलमस जो है तो यहां पर लुकेट हुआ वा है in this region of the brain, ठीक है, below the thalamus, अब यहां पर आते हैं कि hypothalamus हमारे पास क्या करता है, कि यह hypothalamus control करता है activity को of the anterior and the posterior bacteria gland, हमारे पास यौज हमारे पास जो ऑंडों आनकी activity को completely control करता है and influenced by positive and negative input नहां पर हमारे पास positive and negative input का मीन है कि जब हमारे हैं हमारे पास हैia hypothalamus release होता है कि यह जो पॉजिटिफ चेंज होता है means positive and negativeVIS imp चाहिँ हमारे पी जो positive change होता है उसको enhance करता है वो जो negative input होता है यह उसके activity को degrees करता है तो maintain the and control the body नेक्स्ट हमारे पास जो हर्मून आता है वो है anterior pituitary gland anterior pituitary gland हमारे पास जो है तो हर्मून को release करता है और वो है हमारे पास growth hormone जो के सिक्रीट होता है anterior pituitary gland से अब यहाँ पर आपको कहते हैं कि growth hormone क्या करता है कि यह सिक्रीट होता है from the anterior pituitary gland से and essential for the normal growth यह hormone as indicate उसके अपने name से indicate होता है कि यह hormone हमारे पास जो है तो normal growth के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है next क्या करते है कि stimulate the protein synthesis अब यहाँ पर protein synthesis का मतलब जो है तो यह है कि हमारे यह hormone क्या करता है कि protein synthesis वो process है this one protein synthesis यहाँ पर protein synthesis process in which a cell make proteins ठीक है and हमारे पास जिसमें cells जो हैं तो वो proteins को बनाते हैं next यह आपको क्या कहते हैं कि end long bone growth डिपिनेंटली जब growth का नाम आता है तो वो bones की growth में भी involve होता है next क्या करते है कि increase during exercise हमारे पास तो यह growth hormone है exercise से हमारे पास increase हो जाते हैं and mobilize fatty acids from the edipose tissue अब भी हमारे पास जो fatty acids होते हैं PBT tissues होते हैं जो कि मारे पास obesity कास करते हैं यह क्या करते है हर्मोन जब यह ज़ादा हो जटा है द्यूरिंग एक्सरसाइज तो यह उसको मोबिलाइस करता है मोबिलाइस मीन के उन फैट्स को ब्रेकडाउन करता है नेक्स्ट करते हैं कि एड्स इन दा मिंटेनिस आफ दा ब्लड ग्लुकोज ये हमारे पास जो ग्लुकोस का जो लेवल है ये उसको भी मिंटेन करते हैं अगर आप यहां पर फिजियोलाचिकल एपक्त आफ ग्रोथ हर्मून में देखें ठीक है हमारे पास ग्रोथ हर्मून है ये क्या कर रहा है एडिपोस्ट टिशू का डारेक्ट होता है ग्रोथ ष का जो इन्टारेक्ट परता है हमारी लांग बॉन के उपर and ये हमारे पास आप बोडियस है अल्ना है इंडब्यों हार्मून आता है वह पुस cad flu की दो हिसरी खलान जो है तो हर्मून को सिग्रीट करताском है और उसको हम कहते हैं एंटी डायोरेटिक हार्मोन एडी एच आर वेजो प्रेसें यह हार्मोन जो है तो यह पुस्ट्रियर साइट जो है तो पुस्ट्री ग्लाइन का महां से रिलीज होता है अब इसका काम क्या है कि इट रिड्यूस ता वाटर लॉस प्राम्ता बाडी तो हमारे पास एडी एच Veron ज्यादा होता है है अगर हम यहां पर डायग्राम को देखें ठीक है पारिसेंट तो अगर हम विर्क आउट कर रही है ठीक है तो वरकाउट में हमारे पास क्या होता है क्या करेगा वह कृड़िश कर देता ब्लुड प्लाजमा को फटै को डिक्रीज करता है ब्लड प्लास्मा को स्वेटिंग ओर यह डिपनेंट लिए बॉटी में पानी की जो है तो वह कमी हो रही है दू टू एक्सासिव स्वेटिंग दूरिंग वर्क आउट तो यह क्या करता है है फिस्टुरियर पिचली ग्लाइंट को कि वह क्या करें वह एडिएच टू इट अधिएच टेल्स टाकिड़नी टैट हाओ मच वार्टर तो कंजर्व एंड बैनस्ट वाटर इन यूर ब्लड ठीक है जब हायर कंसंट्रेशन हो जाती है तो वह इंक्रीज कर देती है किसको हायर कंसंट्रेशन जब वाटर क्यों होती है तो हमारे पास क हुआ में अखिए प्लास्मा एडियंच कंसंट्रेशं ड्यूरिंग एकस्रसाइज है हमारे पस जब हम पें वाटर मीन हम जब अक्सीजन मेक्सिमाँ अक्सीजन को जब अंटेक करते हैं ठीक है अब टेक करते हैं मैक्सिमाँ अक्सीजन तो वह हमारे पास क्या करती है प्लास्मा के परसंटेज में वह चेंजेस जो है तो वह ले कर आती है मीन उसके लेवल को डिग्रीज करती है में करत के ओपर हमारे पास थिकर आप यहां पर देख सकते हो था रइंट क्लांड एक हमारे पास टू लूप से थ। consist होते हैं one this and one this ठीक है यह थाइराइड ग्लैंड हमारे पास two loops पे जो है तो consist करते हैं थाइराइड ग्लैंड में हमारे पास आते हैं ट्राइडो थाइरोनीन T3 and thyroxine T4 and both are important in the maintaining metabolic rate and allowing full effect of the other hormone यह हमारे पास इसके हैंते हिमारे पर आ जाता है यह हैं ऑप को यही लिखил On खीक है यहां पर पिर हम आप को यही लिखा हुआ है कि regulation of the plasma and the calcium level mean यह हमारे पास कुछ body organs पर act करता है as a result to maintain the calcium level second हमारे पास जो आता है वो है परा-thyride hormone it is also involved in the plasma calcium regulation हमारे पास अब यहाँ पर जो परा-thyride hormones होते हैं वो है भी हमारे पास जो है तो वो प्लासमा में होते है and as a result दोनों क्या होता है calcium को regulate करना यहाँ पर आप देख सकते हैं calcitonin ठीक है T3 and T4 जो कि हमारे पास बिट्री ग्लाइंट से release होते हैं ठीक है वो इनका काम क्या होता है दोनों का काम regulation plasma and the calcium को in the body maintain करना next हमारे पास जो आता है वो है adrenal medulla adrenal medulla हमारे पास जो है तो वो inner part है आपदा adrenal gland का और यह हमारे पास control होता है fight or plight जैसे हम कह सकते है emergency में ठीक है emergency hormone है यह secret करता है epinephrine को और non-epinephrine को non-epinephrine को and epinephrine को इसका काम क्या है यह increase करता है heart rate को glycogen Chart to her and lip mo he से एं इस उन खोन दो यह को जाम है तो यह पूंद्ध मतलब चाहिए he een relev nessa ही दो इनकी ब्रेक डाओन करते हैं और आं वहालों करते हैं यहांब आप देख सकते हैं ठीक है यहां पर यह लोकेट करता है यह रेट कलर में आपको यहां पर नजल आ रहा है ट्राइंगल इन शेप यह रिलीस कर रहा है किसको एपिनेफ्रीन एंड नौर एपिनेफ्रीन और बोर्थ एफेक्ट आन दा किट्न दो नेस्ट हमारे पास जो आता है वह एडृनल काटेक्स अजयसे हमने प्लीवेस स्लाइड में का था इड्रेनल जो मेंडोला है वह इनर पार्ट है यह आपके पास आपके पास एड्रेनल काटेक्स है and cortex is denoted for the outer region of the part यह अब आपके पास outer region पर locate करते हैं, gland पर यहाँ पर इसको हम mineral corticoids भी कहते हैं, endroistoron भी कहते हैं इट maintain the plasma, sodium and the potassium, also regulation of the blood pressure यह हमारे पास जो है तो body में sodium को और potassium को जो है तो maintain करता है जैसे कि हमारे पास adrenal mendola calcium को maintain करता है तो साथ में यह हमारे पास जो body का blood pressure है, उसको भी regulate रखता है अरण cortex में हमारे पास जिसे हम glucocorticoids भी कहते हैं, cortisol भी कहते हैं stimulated by the exercise and long term fasting mean यह भी हमारे पास exercise से stimulate होता है mean enhance होता है and long term fasting से mean ठीक है अगर आप ज़रा time तक कुछ food नहीं लेते हो ठीक है तो fasting exercise से यह enhance हो जाता है, increase होता है function इसका क्या होता है कि promote the use of the fatty acids as a fuel ठीक है यह जो है तो fatty acids को जो है तो mobilize करता है ठीक है और उसको as a fuel जो है तो यह use करता है और body's fats को जो है तो वो reduce करता है stimulate glucose synthesis glucose की जो है तो breakdown करता है, promote करता है, protein breakdown पार्था, glucogenesis, gluconeogenesis and the tissue repair हमारे पास जो gluconeogenesis है यहाँ पर वो भी हमारे पास इसका mean भी जो है तो breakdown after glucose है this one, gluconeogenesis जो है यह भी हमारे पास breakdown after glucose है साथ में हम कहते है कि क्या है कि tissue repair ठीक है और tissue की जो रहे है repair होता है ठीक है उसके mean दोबारा चोप उसकी बनना होता है healing process होता है उसमें भी जो है तो यह हमारे पास इंपोर्टेंट रॉल play करते हैं नेक्स्ट हम आजजते हैं पेंकिर्यास के उपर पेंकिर्यास हमारे पास two types में होते हैं एक हमारे पास digestive enzymes होते हैं एक पेंकिरियास, इंजाइम्स, डिजेस्टिव इंजाइम्स, हिमाइलेस, लिपेस, एंड प्रोटियेस, ये तीन जो हमारे पास डिजेस्टिव इंजाइम्स हैं, ये पेंकिरियास रिजेस करता हैं, इंटू दा, इस्माल इंटेस्टाइम्स, और हमारे पास जो रिलीस करता हैं हार्मून्स को जो के एंडोक्राइन सिस्टम में आते हैं वो हैं ग्लुकोगान इंसुलीन ठीक है यह हमारे पास जो है तो हार्मून्स है जो के यह एंडोक्राइन सिस्टम रिलीस करता है अब यहां पर हमारे पास सम्टू डिसक्स करेंगे इंसुलीन जो के हमारे पास प्रोम को भी जो है तो ये प्रोमोट करता है उनकी भी स्टोरिज को सैकेंड हमारे पास जो गलुकोगॉण है तो वह हमारे पास क्या करता है तो उनको में में ने को सिस्टेवार्मून को रिलीज करता है। स हमाने पास होगारे अनबॉलिक होता है उसका मीर मिलमरपस यह एंः आपॉलिक सच जाइल अब बालिक कि करता हैस यह पर भी आपको यही लिभा है पर प्रमॉटении मेंड लूडिये डिसू में Wed एंड पर्फॉर्मिस एंहेंस्मेंट ठीक है मीन मसल्स मास्क की ग्रोथ में और डिवलेपेंड में एनबॉलिक इस्टराइड का बहुत एहम रोल होता है सेकिंड जो हमारे पास इसमें आता है वो है एड्रोजेनिक इस्टराइड ठीक है एड्रोजेनिक इस्टराइड जो है तो ये हमारे पास stimulate करते हैं male sex hormones testosterone को quello ठीक Chandler 8 में उसका क्या है कि ये हिए प्रॉमोट करते हैं talking हृँwood है सब्सक्राइबन करते वो element अब मारे पास आता है वह एस्टरोजेन Village फीमालिंटीव सिस्टम हर्मून्स ठीक है फीमैल उप्रोड़क्टीव घार्मून्स है क्टेबिश और अर्य में तो वो करेंगे यहां पर आपको कहते हैं कि इस्टूजन की में टैनिस में रोल्ट यहाँ पर हमारे पार सिस्टूजन हर्मून का नेवल होता है जिसे आपको यहां पर डिग्राम में भी बताया है है वो हमारे पास चेंज होता है अब आप खुद भी देख सकते हैं ठीक है यह जो कलर फिलिंग पिक्चर है ठीक है यह आपको इस हर्मून्स लेवल का बता रही है ठीक है अब आप देखें एज 20 में 30 में थोड़ा इसका लेवल ज्यादा होता है एज 35 ठीक है में 31-35 जो एज होती है इसमें इस्ट्रजन लेवल का हर्मून का लेवल बहुत स्यादा होता है एज 35 से अबब हो जाए एज 40 तो वह हर्मून्स दोबारा जो है तो डिफिशंसी या डिग्रीज के सरफ जाना शुरू हो जाते हैं एज 50 में ठीक है यह देखें एज 60 एज 70 में और 80 में आकर तो बिल्कुल हर्मूनस जो होते हैं वो फिमलकी बाटी में आल मॉस्ट्ली जो है तो डिफिश इन्डिफिशन हो जाती है तो हमारे पास यहां पर हम पर हम जो फुटर जो फंक्शन पले करता है वो भी डिपेंड करता है नहीं फिमलकी एज पर स्वेटिन फेक्न के दिग hormone level on the in the female body each important factor thank you if you have any quiz or suggestion so you can share in the comment section